हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे my Online Classroom। और आज इस वीडियो में जो चैप्टर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ ये है क्लास सिक्स का हिस्ट्री का चैप्टर टेन है, ये द post mauryan period. और इस चैप्टर को हम नोट्स की हेल्प से समझेंगे। जैसा आप देख सकते हैं सारी इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं यहाँ पे, पॉइंट्स में मेंशन है और साथ ही हाईलाइटेड वर्ड्स हैं। जब आप रिवाइज करोगे तो आप इन हाईलाइटेड वर्ड्स को देखोगे तो आपको याद रहेगा कि हाँ इस लाइन में कौन सा इंपॉर्टेंट वर्ड है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको याद करनी है। और साथ ही मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताते चलूँगी कि किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे और क्या आंसर आपको लिखना है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और देखिए चैप्टर का नाम है द post mauryan period, यानी इंट्रोडक्शन में हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि हम इस सब इस पूरे टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो देखिए इस चैप्टर का नाम ही है post mauryan period, यानी मौर्य वंश के बाद का जितना भी टाइम था, यानी मौर्य वंश के बाद जो भी साम्राज्य, जो भी किंगडम आए, कौन-कौन से ऐसे किंगडम थे जो पावरफुल हुए, किस तरह का वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। साथ ही हम कुछ फॉरेन रूलर्स के बारे में भी इस चैप्टर में जानेंगे। तो देखिए इंट्रोडक्शन में लिखा ही गया है कि मौर्यास के बाद कौन-कौन से ऐसे रूलर्स थे इंडिया के जिन्होंने सक्सीड किया। और साथ ही हम फॉरेन रूलर्स यानी फॉरेन अटैकर्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे Sungas हैं, Kanvas हैं, Satvahanas हैं, Indo- Greeks हैं और Sakas और Kushanas हैं, तो इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो आप जो नेक्स्ट हेडिंग है ये है the southern kingdoms, यानी southern kingdoms में अगर बात की जाए मौर्यन वंश के बाद तो कौन-कौन से ऐसे किंगडम थे सदर्न साइड में जो बहुत ही ज़्यादा फले फूले। तो ये थे देखिए Cholas, Cheras और Pandyas. तो इन तीनों के नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं क्योंकि यहाँ से आपका क्वेश्चन बनेगा। साथ ही इंट्रोडक्शन में भी आपके जो फॉरेन रूलर्स के नाम मैंने आपको बताए हैं, हाईलाइटेड किए हैं सेकंड पॉइंट में, इनके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इनके नाम भी आप याद रखिएगा, इनकी डायनेस्टी के बारे में। और southern kingdoms में ये तीन वंश जो थे Cholas, Cheras और Pandyas, इनके बारे में आपको याद रखना है। तो देखिए Mauryan period में भी ये वंश थे और बट मौर्यन वंश के बाद इन्होंने किस तरह से अपने आप को स्टैब्लिश किया। और इन किंगडम्स देखिए सारे सारे जो किंगडम्स थे बहुत ही पावरफुल थे South India में। और ये किस टाइम की बात हो रही है, ये तो दो हज़ार तीन सौ साल पहले की बात हो रही है। ये अर्लीस्ट जो Tamil compositions हमें मिले हैं, देखिए हम जो ये बोल रहे हैं कि हाँ ये तीन पावरफुल किंगडम थे और बहुत ही ताकतवर थे, South India में थे, इतने साल पुराने थे, तब इन्होंने राज किया। तो ये सब चीज़ें जो हैं हमें थोड़े से सोर्सेज मिले हैं। तो अर्लीस्ट जो Tamil कॉम्पोजिशन है Sangam Literature, तो यहाँ पे आपको फिर से वन मार्क क्वेश्चन आपका इजिली बन जाता है यहाँ पे कि कौन सा कॉम्पोजिशन है तमिल में, तो इसका नाम है Sangam Literature. तो उसमें भी मेंशन किया गया है और एक वर्ड मेंशन है Muvendar, ठीक है। तो फिर से यहाँ से आपका क्वेश्चन बनेगा कि Muvendar क्या है, क्या इस शब्द का मतलब होता है। तो Muvendar का मतलब है थ्री chiefs, यानी इन तीनों, यानी तीनों वंशों Cholas, Cheras और Pandyas के जो हेड थे, इन तीनों फैमिली के जो रूलिंग फैमिलीज के हेड थे, उनके लिए Muvendar शब्द का इस्तेमाल होता था। उनको बुलाने के लिए, उनको बोलने के लिए Muvendar word जो था वो इस्तेमाल होता था।
अब आते हैं नेक्स्ट हेडिंग पे, तो ये है Cholas. तो हम एक एक के बारे में अब थोड़ा सा डीप में पढ़ेंगे। तो Cholas में देखिए सबसे जो चोला किंगडम था वो बहुत ही फेमस था इन तीनों किंगडम्स में, यानी Cheras, Pandyas में और Cholas में। तो तीन कंपैरिजन करें तो सबसे ज़्यादा जो पावरफुल था और जो फेमस था वो Cholas था। अच्छा, ये कहाँ पे था? तो ये Kaveri delta पे था। इसकी कैपिटल क्या थी? तो देखिए अगर पूछा जाए कि सबसे फेमस कौन सा था तो आपको पता होना चाहिए चोला किंगडम है। और कहाँ पे सिचुएटेड था, कहाँ पे है, तो Kaveri delta पे था। साथ ही इसकी कैपिटल क्या थी? तो इसकी कैपिटल थी Uraiyur. एलारा और कारिकला जो थे ये दो इंपॉर्टेंट किंग्स थे इस चोला किंगडम के। साथ ही देखिए जो पुहर और कावेरी पट्टनम है वो लार्ज पोर्ट था, यानी सी पोर्ट था और एक ट्रेड सेंटर था Cholas का। तो यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा जो व्यापार है वो होता था, क्योंकि सी पोर्ट का मतलब ये है जहाँ से जहाज जाते थे तो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम होता था। तो बिल्कुल ये एक ट्रेड सेंटर था, तो व्यापार का काम होता था। और Cholas के लिए आप कह सकते हो ये बहुत ही अच्छा इनकम सोर्स के नज़रिए से बहुत अच्छा एक सेंटर था। अब आते हैं Cheras के ऊपर। तो देखिए जो Chera Kingdom था आ, वो क्या था, वो कौन कौन सी जगह को उस टाइम कंप्लीट किया था? तो आज का जो Kerala है और कुछ पार्ट्स जो हैं Tamil Nadu के, उस टाइम यहाँ तक फैला हुआ था Chera Kingdom. Karur और जो Karur Vanji, यानी देखिए या, या तो आप इसको Karur भी बोल सकते हैं या फिर Karur Vanji, तो ये जो थी एक ही है और इसको आप अलग अलग नाम से बोल सकते हैं, जैसे आपका खुद का नाम होता है और घर का नाम अलग होता है उस टाइप से, पर आप एक ही हो, ठीक है। तो उसी तरह से कैपिटल थी और it was situated, ये कहाँ पे सिचुएटेड थी? तो ये river Amaravali, ठीक है। तो नाम पूछा जा सकता है आपसे, तो river Amaravali जो कि एक ट्राइब्यूटरी है किस नदी की? Kaveri. ट्राइब्यूटरी क्या होती है? एक सहायक नदियाँ होती हैं, जिस तरह से गंगा की यमुना सहायक नदी है, तो एक मेन रिवर जो होती है उसकी कुछ सहायक नदियाँ होती हैं, हेल्पिंग रिवर्स होती हैं, जिन्हें हम ट्राइब्यूटरीज कहते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट हेडिंग पे, तो ये Pandyas किंगडम है। तो ये पांड्या किंगडम जो था वो कहाँ तक फैला हुआ था? तो ये Madurai, Ramanathapuram, Tirunelveli जो Tamil Nadu में है, Tirunelveli, तो यहाँ तक ये फैला हुआ था। और Madurai जो था वो इसकी कैपिटल थी Pandyas की। रूलर्स जो थे यहाँ के वो पैट्रॉन ऑफ आर्ट और लिटरेचर, यानी वो काफ़ी सपोर्ट करते थे आर्ट और लिटरेचर के और उसके प्रशंसक भी थे। तो इसका मतलब हमें ये समझ में आ जाता है कि वो काफ़ी आर्ट में दिलचस्पी लेते थे और लिटरेचर वगैरह में दिलचस्पी लेते थे। उन्होंने दे अरेंज द ग्रेट, इसके साथ ही वो क्योंकि लिटरेचर में इंटरेस्ट था तो लिटरेरी असेंबलीज भी ऑर्गेनाइज करते थे Madurai में। इसके अलावा ये जो किंगडम था ये और भी एक चीज़ के लिए बहुत फेमस था, जो और दो किंगडम नहीं थे, तो ये पर्ल्स यानी मोतियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस था। अब आते हैं next common features of the Cholas, Cheras and Pandyas. तो देखिए ये आपसे इंडिविजुअल भी पूछा जा सकता है कि Cheras किंगडम के बारे में बताइए, चोला किंगडम के बारे में बताइए या Pandyas किंगडम के बारे में बताइए। तो जो चीज़ मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करी पॉइंट्स में, तो मार्क्स के अकॉर्डिंग आप ये चीज़ें लिख सकते हो। अगर फिर क्वेश्चन आया कि कॉमन फीचर्स बता दीजिए Cholas Cheras के, या कॉमन फीचर्स बता दीजिए तीनों के, या कॉमन फीचर्स बता दीजिए Cheras और Pandyas के, तब आपको क्या करना है, आपको मार्क्स के अकॉर्डिंग आप कोई भी देखिए सब हेडिंग में लिखा क्या है आंसर यहाँ पे मेंशन किया मैंने नोट्स में, सब हेडिंग है उसके अंदर पॉइंट है, ठीक है। तो अगर आपका टू मार्क्स का आता है तो आप टू कोई भी सब हेडिंग लिख लीजिए और उसके अंदर ये पॉइंट एक्सप्लेन कर दीजिए। तो ये डिपेंड करता है कि क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का आ रहा है और आपको कितना आपको प्रिपेयर करना है और कितना आपको लिखना है। तो अगर आप समझ जाओगे तो आप लिख भी लोगे अच्छे से। तो सेंटर्स ऑफ पावर, ठीक है, सेंटर्स ऑफ पावर कौन कौन सी है यहाँ पे, तो each of these three kingdoms जो थे उनके टू सेंटर्स ऑफ पावर होते थे, ठीक है। तो शक्ति के दो केंद्र मेन होते थे इनके, तीनों ही किंगडम के दो सेंटर्स ये रखते थे कॉमन। एक होता था वन इनलैंड, यानी इनलैंड यानी ज़मीन के अपने खुद के क्षेत्र के अंदर इनलैंड में ज़मीन पे, और अदर ऑन द कोस्ट यानी कोस्ट पे, यानी आप कह सकते हो कि जैसे एक मेन हो गया जो कि इनसाइड ऑफ द सिटी हो गया, और एक कहाँ पे हुआ, एक कोस्टल एरिया पे हुआ, यानी क्योंकि सी पोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी तो एक सेंटर जो है कोस्टल एरिया पे बनाया जाता था जिससे कि आ, जो व्यापार है वो इजली किया जा सके। और एक इनलैंड एक अंदर होता था सिटी के अंदर, जिससे कि आ, जो भी चीज़ें हैं वो स्टोर की जा सके, और मार्केट एरिया था वो मेन मार्केट एरिया था जहाँ पे चीज़ों को बेचा और ख़रीदा जाता था। बाकी कोस्टल जो टाउन था, जो कोस्टल सेंटर था, वहाँ पे इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट का काम होता था, सप्लाई का काम होता था। अब आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ पे। तो देखिए ये तीनों किंगडम जो थे किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन करते थे वेल्थ का, इनकम का। तो यहाँ पे जो राजा होता था वो some of the wealth for themselves, अपने लिए कुछ इनकम रखता था, वेल्थ रखता था, और बाद में देखिए जो भी है, जो भी बचता था उसको डिस्ट्रीब्यूट करता था। उसके सपोर्टर्स जो राजा को सपोर्ट करते हैं, उसके फैमिली मेम्बर्स जो हैं, सोल्जर्स हैं, पोएट्स हैं, उनमें वो डिस्ट्रीब्यूट कर देता था। नेक्स्ट है रिवॉर्ड। तो आ, किस तरह के रिवॉर्ड्स दिए जाते थे? तो पोएट्स जनरली जो हैं वो पोम्स लिखते थे, ठीक है, यानी कि कविताएं लिखते थे। किसकी प्रशंसा में? राजाओं की प्रशंसा में, क्योंकि जब राजाओं को ये ये कहानियाँ और कविताएं सुनाई जाती थी तो राजा खुश होते थे और वो इनाम में इनको रिवॉर्ड देते थे। और क्या क्या रिवॉर्ड्स में देते थे ये? तो गोल्ड है, प्रीशियस स्टोन्स, हॉर्सेस हैं, एलिफेंट्स हैं, रथ हैं, फाइन क्लोथ्स हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं राजा वो प्रदान करते थे अगर वो खुश हो जाते थे इनकी कविताओं से। और इसी चाह में जो पोएट हैं वो कविताएं लिखते भी थे। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ पे, तो ये है टैक्सेस, ठीक है, यानी कर। तो चीफ्स ऑफ this kingdoms जो थे वो किसी तरह के रेगुलर टैक्सेस कलेक्ट नहीं करते थे, कोई फिक्स नहीं था कि हाँ आपको एक हज़ार, दो हज़ार है ना, इस तरह के जो करेंसी है वो पे करनी है, ऐसा कुछ नहीं था। बट बट एक चीज़ ये भी थी कि अगर इनकम सोर्स लेना है तो किस तरह से हो, तो but they demand and accepted gifts from the people. तो आ, पर वो इसके अलावा क्या करते थे, डिमांड करते थे और एक्सेप्ट करते थे जो भी पीपल हैं, जो भी दूर दराज के इलाके से आते थे वो गिफ्ट लेके आते थे, तो वो राजा लोग वहाँ पे ले लेते थे उसको। नेक्स्ट हेडिंग है the Deccan and the northern kingdoms, ठीक है। तो Deccan and the northern kingdoms में देखिए डेथ जब हुई अशोका की इन 232 बीसी में, और इसी के वजह से मार्क हुआ beginning of the decline of the Mauryan empire, यानी इसके साथ ही जो मौर्यन एम्पायर था वो एकदम धीरे धीरे उस कह सकते हो वीक होता गया और धीरे धीरे खत्म होता गया। अशोका के जो सक्सेसर्स थे वो वीक और इनएफिशिएंट थे। तो देखिए ये सेकंड पॉइंट इस चीज़ को क्लियर कर रहा है क्यों कि आ, क्यों आ, जब अशोका की डेथ हो गई तो क्यों मौर्यन एम्पायर जो था वो एकदम ख़त्म होने की कगार पे पहुंच गया, क्योंकि अशोका के बाद जो भी सक्सेसर आए वो बहुत ही वीक थे और इनएफिशिएंट थे, यानी अशोका जैसी उनमें बात ही नहीं थी। अब इसके वजह से जो और बाकी किंगडम थे वो किस तरह से फले फूले, तो इसमें आता है देखिए सुंगा डायनेस्टी। तो पुष्य पुष्यमित्रा सुंगा जो था वो एक पावरफुल और ब्रेव रूलर था इस डायनेस्टी का। पुष्यमित्रा ने डिफीट किया था एक ग्रीक इन्वेडर, जब एक बाहरी ग्रीस कंट्री का जो अटैकर यहाँ पे आया था मिनेंडर, उसको पुष्यमित्रा ने हरा दिया था और अपनी टेरिटरी से भगा दिया था। सुंगा डायनेस्टी ने कम से कम लगभग जो है 112 साल तक राज किया। लास्ट सुंगा जो राजा था वो था देवभूति, जिसको उसके ही मिनिस्टर वासुदेव कन्वा ने 73 बीसी में मार दिया। आप देखिए यहाँ पे लास्ट पॉइंट जो हाईलाइटेड है, लास्ट वर्ड, उसी से आपका सेकंड हेडिंग बन रहा है। वासुदेव कन्वा की बात हुई है, यानी वासुदेव मिनिस्टर था, उसने देवभूति यानी सुंगा किंग को मार दिया था। तो अब जाहिर सी बात है कि जो कन्वा है वो अपनी डायनेस्टी को सेटअप करने वाला था, जिसका नाम वो कन्वा डायनेस्टी उसने रखा। तो वासुदेव, ऑब्वियस सी बात है कि वासुदेवा कन्वा जो था वो इस फाउंडर था कन्वा डायनेस्टी का। और इस डायनेस्टी ने जो डायनेस्टी थी, जो वंश था, उसने क्या कौन सा रिलीजन फॉलो किया, तो इन्होंने ब्राह्मणिकल रिलीजन को फॉलो किया, ठीक है, ब्राह्मण्स वाला, और यहाँ पे कोई भी जैसे नहीं वेद पुराण ये सारी चीज़ों को फॉलो करते थे। ये जो डायनेस्टी थी लगभग 45 ईयर्स तक इन्होंने राज किया। लास्ट किंग जो था was killed by the Satavahanas. तो जो लास्ट किंग था इस डायनेस्टी का उसको किसने मारा था, तो उसको Satvahanas ने मारा था, Satvahanas के किसी राजा ने मारा था। अब तो लास्ट वर्ड Satvahanas है, तो it means कि जो नेक्स्ट हेडिंग आ रही है वो Satvahanas. तो कन्वा के बाद जो वंश आया वो Satvahanas था। तो सतवाहना जो थे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सक्सेसर्स थे मौर्य के इन द डेक्कन, यानी मौर्यास के बाद डेक्कन में सबसे जो पावरफुल और सक्सेस सक्सेसर जो इंपॉर्टेंट सक्सेसर में काउंट हुए वो Satvahanas थे। गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी जो था वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर था इस डायनेस्टी का। श्री सतकर्णी और अदर सतवाहना जो रूलर थे उन्हें लॉर्ड्स ऑफ दक्षिणापथ के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको याद रखिएगा कि कौन सी डायनेस्टी के जो राजा था श्री सतकर्णी और अदर जो सतवाहन रूलर थे उनको लॉर्ड्स ऑफ दक्षिणापथ भी कहा कहते थे। अच्छा, अब यहाँ भी एक चीज़ याद रखनी है कि जो कॉन्टिन्यू वॉर हुए, ठीक है, Satvahanas के किसके अगेंस्ट, Sakas के अगेंस्ट, तो इसमें क्या हुआ, ये जो Satvahanas थे वो वीक होते गए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब वॉर होता है तो बहुत सारा पैसा खर्च होता है, तो और कंटिन्यू जब वॉर चलते हैं तो इस तरह से इकोनॉमी पूरी की पूरी बदला बर्बाद हो जाती है। तो वीक हो गए Satvahanas. और जो प्रोविंशियल गवर्नर्स थे, यानी जो छोटी मोटी जो प्रोविंसेस थी, तो वहाँ के गवर्नर्स जो थे उन्होंने जब ये किंगडम्स एकदम वीक हो गए तो उन्होंने अपनी अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया और जो एम्पायर था वो ब्रॉकअप हो गया और मैनी न्यू न्यू किंगडम्स जो थे वो उभर के सामने आए। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखनी है कि जब इस तरह के जो इंडिया के जो किंगडम्स थे और जो किंग्स थे वो वीक होते जा रहे थे, डायनेस्टी वीक होती जा रही थी, तो इस बात का फ़ायदा जहाँ प्रोविंशियल गवर्नेंस ने उठाया, उसके साथ ही कुछ ये जो फ़ायदा था वो बाहर के जो विदेशी आक्रमणकारी थे उन्होंने भी इस बात का पूरा फ़ायदा उठाया। जैसे मौर्यन एम्पायर डिक्लाइन हुआ, ख़त्म हो गया धीरे धीरे और स्मॉल और वीक किंगडम उभरने लगे, तभी फॉरेन पावर्स जैसे Indo- Greeks, Sakas और कुशाना Kushanas जो थे उन्होंने इस बात का फ़ायदा उठाया और यहाँ पे अटैक करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले जो है वो हम पढ़ेंगे Indo- Greeks के बारे में। तो जो ग्रीक्स थे वो सबसे पहले आक्रमणकारी थे और दे रूल्ड ओवर बैक्ट्रिया, ठीक है, ये अफगानिस्तान में है सिचुएटेड। और जो मिएंडर है, मिएंडर था वो फेमस इंडो ग्रीक रूलर था और इसने दे इंट्रोड्यूस ग्रीक एलिमेंट्स, ठीक है, ऐसा नहीं था कि उन्होंने और चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लिया, तो उन्होंने Greek elements in Indian art, ठीक है, कुछ ग्रीक एलिमेंट्स डाले इंडियन आर्ट में जो बाद में फेमस हुए गांधार स्कूल ऑफ आर्ट के रूप में, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और साथ में नेक्स्ट है the Sakas. तो Sakas जो है लगभग 400 साल तक इन्होंने रूल किया और रुद्र दमन फर्स्ट जो था वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर था Sakas का। Even though he was a foreign ruler, ठीक है, वो एक फॉरेन रूलर था बट वो सेटल हुआ इंडिया में। और इसके अलावा देखिए he had great love for the Sanskrit language, उसको एक बहुत ही अच्छा लगाव था, प्यार था संस्कृत लैंग्वेज से। साथ ही वो भगवान शिव की भी उपासना करता था। Kushanas देखते हैं, नेक्स्ट है Kushanas. तो एम्पायर एक्सटेंड, इनका जो एम्पायर था वो पूरा खोरसान सेंट्रल एशिया में सिचुएटेड, वहाँ से लेके वाराणसी उत्तर प्रदेश तक फैला हुआ था। और part of Central Asia, Iran, Afghanistan, Pakistan and North India were under the rule of Kushanas. तो ये सारे एरिया आप देख सकते हैं कि इतना लार्ज एम्पायर था इनका। पेशावर, मथुरा जो थे वो two main centres of power थे इनके। तक्षशिला जो था वो पार्ट ऑफ दिस किंगडम था। इशूड गोल्ड कॉइन्स और use by traders along the silk route. तो यहाँ के जो व्यापारी थे वो सिल्क रूट का इस्तेमाल करते थे और गोल्ड कॉइन्स जो हैं उसको भी इस्तेमाल करते थे व्यापार करने के लिए। नेक्स्ट है कनिष्का। तो कनिष्का जो था, कनिष्क वॉज एक फेमस कुषाण रूलर था। ये 78 बीसी में उसने स्टार्ट किया था न्यू एरा, जिसे साका एरा भी कहते हैं। और this is now followed by the government of India. और इसको देखिए आजकल जो हमारे जो कैलेंडर होते हैं वो साका एरा को ही फॉलो करके बनाए जाते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसी को फॉलो करती है। कनिष्क ने भी पैट्रोनाइज किया बुद्धिज़्म को, बहुत बड़ा प्रशंसक था, उसको सपोर्ट करता था बुद्धिज़्म को, इसी इसी वजह से उसे सेकंड अशोका के नाम से भी जाना जाता था। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि कौन सा ऐसा रूलर था जिसको सेकंड अशोका के नाम से जाना जाता है, तो आंसर होगा कनिष्क। और क्यों जाता जाता है, क्योंकि जिस तरह से अशोका ने बुद्धिज़्म को प्रमोट किया था, हर जगह स्प्रेड किया था, उन्होंने खुद के अपने बेटे और बेटी, ठीक है, बेटे महेंद्र को और बेटी संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था स्प्रेड करने के लिए बुद्धिज़्म रिलीजन को। तो इसी तरह से कनिष्का ने भी वही काम किया था, कनिष्क रूलर ने, तो इसी वजह से इसको आ, इनको सेकंड अशोक के नाम से जाना जाता है। साथ ही इसने पैट्रोनाइज किया था गांधार स्कूल ऑफ आर्ट को भी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। साथ ही अब आते हैं features of the post Mauryan period. जो post mauryan period था, यानी मौर्यन पीरियड के बाद का जो भी हमने ये डायनेस्टीज पढ़ी, तो इनके क्या फीचर्स क्या थे, इन्होंने क्या क्या काम स्पेशली किस किस फील्ड में करे। तो इन्होंने ट्रेड के फील्ड में काफ़ी काम किया, इन्होंने ट्रेड और कॉमर्स को प्रमोट किया।
लार्ज नंबर में जो कॉइन्स है, gold coins, silver, copper coins वो इशू किए। पुहर, सोपारा, कल्याण, ब्रॉक ये मेन सेंटर्स ऑफ ट्रेड थे जहाँ पे व्यापार होता था। साथ ही देखिए पेपर, जो काली मिर्च थी वो रोमन रोमन एम्पायर में काफ़ी वैल्यूबल थी और जो बिजनेसमैन जो भी आते थे तो वो इससे काफ़ी अच्छे से व्यापार करते थे। और एक चीज़ और कि ये ब्लैक गोल्ड की तरह काउंट होती थी, ठीक है। पेपर को उस टाइम ब्लैक गोल्ड भी कहते थे क्योंकि ये इतनी ज़्यादा वैल्यूबल थी, सोने के भाव के अकॉर्डिंग ही वैल्यूबल थी, इस वजह से इसे ब्लैक गोल्ड कहते हैं। तो यहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी काफ़ी बार आपके आगे क्लासेस में बनेगा, तो आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है silk and silk route as well as ये जो है जीके के पर्पस भी इंपॉर्टेंट है। सिल्क एंड सिल्क रूट, तो देखिए सिल्क की जो टेक्निक है कि किस तरह से सिल्क बनता है, ये सबसे पहले जो है वो कहाँ डिस्कवर हुई थी, तो ये डिस्कवर हुई थी चाइना में अराउंड सात हज़ार ईयर्स एगो। और यहाँ पे देखिए रॉ सिल्क जो है हैज़ टू बी, ठीक है, थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है यहाँ पे, silk has to be extracted. तो ये कैसे सिल्क जो रॉ सिल्क है वो कहाँ से प्राप्त होता है, तो सिल्क वॉर्म के ककून से प्राप्त होता है ये। और इसको हमें अच्छे से पता है सेरीकल्चर भी बोलते हैं। और चाइनीज़ जो हैं वो कैप्ट करते हैं, ठीक है, उन्होंने ये बहुत हद तक इस चीज़ को छुपा के रखा था, राज के तौर पे रखा था, उन्होंने दुनिया को जल्दी बताया नहीं था कि सिल्क कैसे बनता है। आ, साथ ही देखिए उन्होंने ये जो सिल्क था वो तोहफे में देते थे दूसरे देशों के राजाओं को, यहाँ के व्यापारी। तो इस तरह से धीरे धीरे लोगों को, डिस्टेंस लैंड्स के लोगों को सिल्क के बारे में पता चला और the path they follow were known as the silk routes. और साथ ही ये जिस रास्ते से सिल्क को ले जाया जाता था और बाहर दूसरे देशों में बेचा जाता था, उस रास्ते को सिल्क रूट्स कहते थे। और सिल्क बहुत ही एक्सपेंसिव था और जो मैनी किंग्स जो थे वो चाहते थे कि वो सिल्क रूट पे कंट्रोल कर लें। इवन काफ़ी लोग जो थे आज जब ये सिल्क रूट से व्यापारी निकलते थे तो वहाँ पे आक्रमण भी करते थे, उनका सिल्क लूट लिया जाता था। उनको सुरक्षा प्रदान करने के लिए जो लोग वहाँ पे काम करते थे तो वो भी एक तरह से टैक्स लेते थे। तो इस तरह से सिल्क रूट की अपनी खुद की एक अलग कहानी है। अब आते हैं रिलीजन को लेके, तो रिलीजन में देखिए दो रिलीजन बहुत ही उस टाइम फेमस थे, बुद्धिज़्म और हिंदुज़म। बुद्धिज़्म देखिए आगे चलकर डिवाइड हुआ दो सेक्ट्स में, ठीक है, दो आप कैटेगरीज में इसको डिवाइड कर सकते हैं, एक है हीनयाना और एक महायाना, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका, डिफरेंस भी पूछ सकते हैं, हीनयाना और महायाना क्या थे, क्या डिफरेंस था, तो आपको याद रखना है ये दो सेक्ट थे बुद्धिज़्म के ही, यानी दो फॉर्म थे बुद्धिज़्म के ही। हीनयाना जो था अर्लीस्ट और सिंपलर फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म था, इसमें किस तरह के ज़्यादा रिट्यू रिचुअल्स और सेरेमनीज नहीं होती थी परफॉर्म, जबकि महायाना जो था वो न्यू फॉर्म था और यहाँ यहाँ पे काफ़ी जो है रीति रिवाज तौर तरीके जो है सेरेमनीज को फॉलो किया जाता था। एक बिलीफ था बोधिसत्वा जो डेवलप हुआ under the Mahayana form of Buddhism. तो ये भी कि जो बोधिसत्वा जो एक बिलीफ था ये कहाँ डेवलप हुआ, ये महायाना फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म में डेवलप हुआ। अब ये क्या था देखिए, तो Bodhisattva were considered to be the person who had attain enlightenment. तो ये बोधिसत्वा उस इंसान के लिए था, उस पर्सन के लिए था जो इनलाइटमेंट को अटेंड कर लेता था, यानी मोक्ष की प्राप्ति कर लेता था। नेक्स्ट आते हैं एक्सपेंशन ऑफ रिलीजन। तो किस तरह से रिलीजन को एक्सपेंड किया गया, जैसे हमें पहले ही पता है, हमने इस चीज़ को थोड़ा पहले भी पढ़ा है कि बुद्धिज़्म को स्प्रेड किया गया अपनी कंट्री में, इंडिया में तो साथ ही श्रीलंका, म्यांमार, इंडोनेशिया और थाईलैंड में। अशोका ने देखिए, जैसे मैंने पहले आपको बता दिया, तो अपने सन और डॉटर को भेजा था बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने के लिए श्रीलंका में। पिलग्रिम्स, अब आते हैं कि पिलग्रिम्स क्या हैं, तो देखिए जो भी मैन और वीमेन जो आ, होली यात्राओं पे निकलते हैं, ठीक है, धार्मिक यात्राओं पे निकलते हैं, तो वो पिलग्रिम्स होते हैं और वर्शिप के इरादे से, ठीक है, कि वर्शिप करने के लिए। तो चाइनीज़ बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स जो थे वो भी आए यहाँ पे इंडिया में, जैसे फाहीन है, ह्यून सैंग है, इत सिंह है, ये भी आए थे। हिंदुज़म पे आते हैं तो हिंदुज़म देखिए during two two hundred B C से लेके ए डी थ्री हंड्रेड तक ये यहाँ पे आर्यन और हिंदू जो थे इन्फ्लुएंस रहे इंक्रीज the southern kingdoms. और पीपल जो थे मेनली यहाँ पे वर्शिप करते थे लॉर्ड शिवा की, विष्णु की, गॉडेस लाइक दुर्गा की। और रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस बहुत ही कम हो गए थे क्योंकि देवी देवताओं की पूजा होने लगी थी। और लविंग डिवोशन टू गॉड और भक्ति बिकेम वेरी पॉपुलर। और साथ ही जो आ, किस तरह से आपको समर्पित करना है गॉड को और भक्ति को आ, करनी है, तो भक्ति काफ़ी पॉपुलर हो गई थी उस टाइम तक। भक्ति देखिए, भक्ति का मतलब क्या होता है, means a person devotion to his और हर डिएटी। तो अपने पूज्य देवी देवताओं के प्रति समर्पित ही होना भक्ति कहलाता है। ये एक संस्कृत वर्ड है जिसका जो भाग भाग से आया, भागा, जिसका मतलब होता है शेयर और टू डिवाइड, ठीक है, आपका हिस्सा और टू डिवाइड। यहाँ पे देखिए जो मेन पूजनीय जो देवी देवता हैं शिव, विष्णु, दुर्गा, उनकी पूजा होती थी किसके द्वारा, भक्ति के द्वारा। फीचर्स क्या हैं भक्ति के, तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है और इसको याद रखिएगा जब भी आपसे फीचर्स ऑफ भक्ति पूछा जाए तो आपको ये सब हेडिंग्स देनी है, मार्क्स के अकॉर्डिंग देनी है। स्पिरिचुअल इमेजेस, ठीक है, तो हमें अच्छे से पता है भक्ति में आ, हर कोई जो है अपने देवी देवताओं की पूजनीय देवी देवताओं की पूजा करता है, प्योर हार्ट से करता है। और ये माना जाता है कि जो देवी देवता भी हैं वो जिस डिज़ायर, जिस वे में आप जिन आप कह सकते हो कि जिस इमेज में आप उनकी पूजा कर रहे हो उसी उसमें ही वो अवतार लेंगे, उसी में आपके सामने आ, वो अवतरित होंगे, ऐसा माना जाता है अगर आप सच्चे दिल से उनकी पूजा पाठ करते हो तो। लविंग डिवोशन, तो लविंग डिवोशन में क्या है कि ये सिस्टम इम्फेसिस करता है, किस बात पे जोर देता है कि डिवोशन और जो इंडिविजुअल वर्शिप है गॉड और गॉडेसेस की, वो आप सच्चे मन से कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत आडंबर करने हैं, आपको रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस करने हैं, बलि देनी है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप बस एक अच्छे से प्रेम पूर्वक भाव से अगर पूजा पाठ करते हो तो वो आपकी स्वीकार की जाती है। यूनिवर्सलिटी क्या है, देखिए हर कोई इसको फॉलो कर सकता है, पाथ ऑफ भक्ति, किसी तरह का भेदभाव नहीं है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ब्राह्मण कर सकते हैं या सिर्फ राजा कर सकते हैं या सिर्फ मैन कर सकते हैं, वीमेन नहीं कर सकते, तो ऐसा कुछ नहीं है। हर कोई आराम से अपनी मर्जी के हिसाब से पूजा पाठ कर सकता है। डेवलपमेंट ऑफ आर्ट, और हर किसी का जो भक्ति का अंदाज होगा वो भी डिवोशन जो है वो अलग अलग होगा। डेवलपमेंट ऑफ आर्ट, तो इसी तरह से देखिए किस तरह से आर्ट भी डेवलप होती गई, क्योंकि सबने जब भक्ति का मार्ग अपनाया तो हर किसी का पूजा पाठ करने का अपना अपना ढंग था। बेस्ट एक्सप्रेशंस यहाँ पे आर्किटेक्चर, स्कल्पचर, पोएट्री एक्सेट्रा भी डेवलप हुई। कविताओं के माध्यम से जो है आ, लोग अपने पूजा पाठ करते थे।
तरह तरह के भक्ति गाने गा के, भजन गा के। तो इस तरह से ये डिवोशन का पार्ट था। बिगनिंग ऑफ टेम्पल्स, इसके साथ ही देखिए जो डेइटीज़ हैं उनकी जो मूर्ति हैं उनको रखने के लिए एक स्पेशल होम्स चाहिए होते थे और इन स्पेशल होम्स को क्या कहते थे, टेम्पल्स कहते थे, ठीक है, यानी मंदिर कहते थे। तो जिन जगहों पे देवी देवताओं की पूजा मंद जो मूर्तियां हैं वो स्थापित की जाती थी, रखी जाती थी और वहाँ पे पूजा पाठ किया जाता था, तो उन उस जगह को टेम्पल्स यानी मंदिर कहते थे। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you everyone and please like share subscribe the channel for more updates.